गाइज, अगर आपको stock market में 3 महीने हो गए ना, तो आप इस वीडियो को कंप्लीट देख लीजिए, क्योंकि इस वीडियो में 3 बातें आपको बताऊंगा। 3 महीने होने के बावजूद आप लॉस अगर अभी भी कर रहे हो, लोग एक एक साल, डेढ़ डेढ़ साल, 3-3 साल लगाने के बावजूद भी लॉस करते रहते हैं, ठीक है। क्यों करते हैं? उनको सपोर्ट रेजिस्टेंस मार्केट में आते हैं पता लग चुका होता है, उनको ट्रेंड लाइन पता लग चुकी होती है, उनको बहुत सारी स्ट्रेटजी पता लग चुकी होती है, ठीक है। उसके बावजूद भी वो स्ट्रेटजी पर टिक नहीं पाते हैं, स्ट्रेटजी को फॉलो नहीं कर पाते हैं और अपना लॉस करते रहते हैं। लॉस अगर आपका हो रहा है तो इस वीडियो को आप कंप्लीट देख लीजिए, पहली बात। दूसरी बात, अगर आपके दिमाग में ज़रा सा भी ये है कि stock market gambling की तरह है, ठीक है, तो भी आप option trading gambling की तरह है, तो भी आप इस वीडियो को कंप्लीट देख लीजिए। अगर आप गैम्बलिंग मानते हो तो आप गैम्बलिंग में भी विन कर सकते हो। गैम्बलर क्या जीतते नहीं है? जो गैम्बलिंग करते हैं कि उसमें क्या हर कोई हारता है? नहीं। आप सीधा सा शकुनी को देखिए, अगर आप गैम्बलिंग समझते हो, अभी चर्चा करते हैं, पहले आप गैम्बलिंग वाली अपनी थ्योरी निकाल दीजिए दिमाग से। पहली बात तो गैम्बलिंग नहीं है, गैम्बलिंग की तरह अगर कर रहे हो, ठीक है, तो ज़रा समझो, या जो भी कहता है, हमें किसी ने बोला था शुरू में जब मार्केट मैंने शुरुआत की कि stock market तो जुआ है, तो मैंने सीधा सा मेरा जवाब था कि अगर जुआ है तो कोई बात नहीं, हम शकुनी की तरह खेलेंगे। आप शकुनी की तरह खेलिए, मत खेलिए युधिष्ठिर की तरह। सब कुछ दांव पे लगाने की ज़रूरत नहीं है, चालाकी की ज़रूरत है, शातिरपने की ज़रूरत है। आपको होशियारी शकुनी वाली दिखानी पड़ेगी। अगर आप ऑप्शन ट्रेडिंग को गैम्बलिंग की दृष्टि से देख रहे हो, गैम्बलिंग के नज़रिए से देख रहे हो, तो अपना नज़रिया बदल लो, अपना खेलने का तरीका बदल लो, आप विनर हो जाओगे। आपको चाहिए क्या? अल्टीमेट आपको पैसा ही चाहिए stock market से। stock market से आपको पैसा चाहिए तो पैसा आपको मिलेगा, लेकिन अगर आप रणनीति के बगैर, बगैर स्ट्रेटजी के, बगैर रूल के, बगैर चालाकी के, ठीक है, ये शकुनी वाली चीज़ें बता रहा हूँ, हाँ भांजे हाँ, अगर आप बगैर चालाकी के कर रहे हो तो फिर आप ईमानदारी से युधिष्ठिर और अर्जुन की तरह खेलोगे तो फिर कोई फ़ायदा नहीं होगा, ठीक है। तो आप रणनीति कह लीजिए, स्ट्रेटजी कह लीजिए, चालाकी कह लीजिए, आपको शकुनी वाली बुद्धि लगानी पड़ेगी अगर आप गैम्बलिंग समझते हो। ये एग्जाम्पल कैसे ध्यान में आ गया, वो सिर्फ इसीलिए क्योंकि किसी हमारे रिलेटिव ने हमें टोका कि stock market gambling है, बहुत लोगों ने लॉस किया है। एक दो एग्जाम्पल भी दिए हमारे और भी रिलेटिव में है जो मतलब जिन्होंने लॉस किया था, बड़े बड़े लॉस किए, उनका एग्जाम्पल दिया। तो मैंने सीधा सा कहा कि अगर आप गैम्बलिंग मानते हो तो गैम्बलिंग में भी लोग जीतते हैं, बशर्ते उनके पास शकुनी वाला दिमाग होना चाहिए। शकुनी की तरह आप बुद्धि लगाइए तो आप गैम्बलिंग में भी विन हो सकते हो। इसके आगे उनके पास कोई जवाब नहीं था, वो हंसने लगे। खैर जाने दीजिए अभी बात, अभी सीधा आप समझिए, अगर आपका लॉस हो रहा है तो आपको क्या करना है, ठीक है। 3 काम आपको ध्यान में रखने हैं। अगर आपको 3 महीने हो गए हैं, साल भर 6 महीने हो गया है, सारी चीज़ें आपको सपोर्ट रेजिस्टेंस, बेसिक चीज़ें, ट्रेंड लाइन और ये सारी चीज़ें बेसिक नॉलेज आपको हो गई है।
उसके बावजूद अगर आपका गाइज लॉस हो रहा है, ठीक है, तो लॉस होने का सिंपल सा मतलब ये है कि आपकी पोजीशन साइजिंग गलत है। तो पोजीशन साइजिंग अपनी सुधार लीजिए, आप प्रॉफिटेबल बनने लग जाओगे, बन जाओगे। लेकिन कंप्लीट समझिए किस तरह से आपको चीज़ों को मैनेज करना है। पोजीशन साइजिंग क्या, आप अगर लॉट साइज अपना देखिए अपनी रिस्क कैपेसिटी के हिसाब से, थोड़ा ये बताइए, ठीक है, कमेंट में लिखकर बताइएगा। जब आप सिंगल लॉट लेते हो, आपका एसएल दिखा रहा होता है 200, 250, 300, 400, 500, 550, इस तरह से। तो आप 500 के जब नीचे एसएल आपका रहता है तो आप क्या मन आपका परेशान होता है? नहीं ना, मन परेशान नहीं होता। आप 450, 380 तक, 420, 500 तक भी, 550 तक भी लॉस चला जाता है, आप बैठे रहते हो। उसके बाद वो घूम फिर के मार्केट आपको 200-250 प्रॉफिट देती है, आप निकल जाते हो। वहाँ पर एक पहली गलती होती है, वहाँ से आप दो चीज़ें आपको सीखने को मिलती हैं। पहली कि अगर लॉट साइज आपके कंट्रोल में है, आपकी औकात में है, औकात में रहकर ट्रेडिंग करो। बुरा लग सकता है लेकिन समझिए चीज़ को। अगर आप औकात में रहकर लॉट साइज लोगे, ट्रेडिंग करोगे, तो फिर आप टिक पाओगे मार्केट में और बैठे रहोगे और रूल को फॉलो कर पाओगे। औकात से बाहर बड़ी क्वांटिटी ले लोगे, फिर सारी मान लीजिए 50,000 रुपये आपके उसमें पड़े हैं पोर्टफोलियो में, 50 के 50,000 रुपये आपने इन्वेस्ट कर दिए। 50 के 50,000 रुपये जब आप ले लोगे, आपका ज़रा सा जो सिंगल लॉट पे आपको अगर 100 रुपये का लॉस दिखा रहा था, तो आपके लॉट साइज़ पे सारे पैसे इन्वेस्ट करने में आपको 10,000 का लॉस दिखा रहा होगा। आप परेशान हो जाओगे, दिमाग आपका हिलने लग जाएगा कि बस नहीं नहीं। और 10,000 से जैसे ही वो 7,000 आएगा, 8,000 आएगा, आप निकल जाओगे, ठीक है। 10,000 से 14,000 लॉस चला गया, 14,000 के बाद फिर से 8,000, 7,000 आया, 11,000 आया, आप निकल जाओगे। उसके बाद देखोगे मार्केट वो बहुत आगे निकल चुकी होगी, तब आपके दिमाग में फिर से वही बात आएगी कि अगर मैं रुक गया होता तो मेरे 50,000 के 1 लाख 1.5 लाख बन चुके होते। लेकिन और फिर यही माइंडसेट आपके दिमाग में सबकॉन्शियस लेवल पे बैठा रहता है। फिर किसी ना किसी दिन आप फिर आप क्या करते हो, छोटे छोटे ट्रेड लेना शुरू करते हो। 3-4 दिन आपके प्रॉफिट होते हैं, 3-4 दिन प्रॉफिट होंगे, आपके दिमाग में वही बात चलती रहेगी कि अगर रुक गया होता, अगर रुक गया होता, अगर रुक गया होता। फिर आप एक दिन रुकते हो और जिस दिन रुकते हो <laughs> उस दिन मार्केट आपका काट देती है, आपका पोर्टफोलियो आधा या ज़ीरो कर देती है। समझ रहे हो? ऐसा बहुत से लोगों के साथ हुआ है, मेरा फ्रेंड है, मतलब उसके साथ भी हुआ। तो तभी आज ये टॉपिक मेरे दिमाग में आया कि आपके साथ डिस्कस करना चाहिए। बहुत समझाया, समझाने के बावजूद, ठीक है। तो आप पोजीशन साइजिंग मैनेज करना सीखिए, लॉट साइज अपना सुधारिए, सिंगल लॉट से ट्रेड कीजिए, ठीक है। सिंगल लॉट से अगर आपके पास 15,000 20,000 कैपिटल है तो आप सिंगल लॉट से ट्रेड कीजिए, ठीक है। और सिंगल लॉट से आप, या आपके पास 40,000 50,000 हैं तो दो लॉट से, उससे ज़्यादा नहीं। और एक लॉट या दो लॉट से आप जब लगातार 3 महीने अगर लगातार आप प्रॉफिटेबल बन रहे हो, 3 महीने लगातार आप हर महीने एंड ऑफ मंथ आप प्रॉफिटेबल रहते हो, तो फिर आप अपना अगले महीने लॉट साइज बढ़ा सकते हो, तब बढ़ाना चाहिए। उससे पहले अगर आप लॉट साइज बढ़ाते हो तो सिंपल सा मतलब है आप लॉस करोगे, मार्केट में आप टिक नहीं सकते। 3 दिन आपका 500-500 रुपया बनेगा, 4 दिन आपका 400, 500, 250 बनाओगे, एक दिन जाके जिस दिन लॉट साइज बढ़ाओगे उसी दिन आपका एसएल कट जाएगा और आप देखोगे कि आपका लॉस जितना आपने 5 दिन में कमाया था वो सब गंवा चुके हो। और इसी तरीके से लोग लॉस करते रहते हैं मार्केट में, मार्केट में टिक नहीं पाते हैं। 3 महीने लगातार अगर आप प्रॉफिटेबल बन जाते हो तो उसके बाद आप अपना लॉट साइज बढ़ा सकते हो। अगर एक लॉट से कर रहे थे तो 2 कर सकते हो, 2 कर रहे थे तो 3 कर सकते हो, ज़्यादा नहीं बढ़ाना, 1 या 2 लॉट ही आपको इंक्रीज़ करने हैं। फिर से आपको 3 महीने इंतज़ार करना है, 3 महीने लगातार आपको प्रॉफिटेबल बन के रहना है। अगर आप प्रॉफिटेबल बन पा रहे हो तभी आप अपने लॉट साइज़ को बढ़ाओ। औकात से बाहर ट्रेड करोगे तो फिर आपका एसएल हिट होगा, आपकी psychology बिल्ड नहीं हो सकती। आपकी psychology तब तक जब तक बिल्ड नहीं होती, जब तक आप पोजीशन साइजिंग मैनेज नहीं करोगे आपकी psychology बिल्ड नहीं होगी। जब तक psychology बिल्ड नहीं कर सकते तब तक आप मार्केट में टिक नहीं सकते, चाहे कितना भी पैसा ले आओ। आप 5-5, 10-10 हज़ार करके 20-20, 30-30 हज़ार छोटी छोटी अमाउंट लाओगे और ये अमाउंट बाद में आपको दिखेगी एक दिन बहुत बड़ी अमाउंट आप लॉस कर चुके हो। फिर उस लॉस को रिकवर करने के लिए आपका दिमाग 24 घंटे सोचता रहेगा और आप अलग अलग तरह से ट्रेड करने की स्ट्रेटजी ढूंढते रहोगे और कोई भी स्ट्रेटजी आपके लिए काम नहीं करेगी। आपके लिए कोई भी स्ट्रेटजी काम नहीं कर सकती। स्ट्रेटजी तभी काम करती है जब आप अपने psychology को मेंटेन रखते हो। अगर आप डिटेल में वीडियो चाहते हो कि psychology को कैसे मैनेज किया जाए तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, 300 लाइक कर दीजिए और वीडियो के नीचे कमेंट करके बताइए। 150 कमेंट चाहिए। अगर आप 150 के आपके कमेंट आते हैं तो आपको डिटेल वीडियो psychology को मेंटेन करने की आपको बताऊंगा। या फिर psychology की बुक्स पढ़ना शुरू कर दो, ट्रेडिंग से रिलेटेड psychology की बहुत सारी बुक्स हैं, उनको पढ़ना शुरू कर दो। किसी बुक को पर्सनली सजेस्ट नहीं करूंगा, ठीक है। कहीं आपको ये लगे पेड प्रमोशन है, पेड नहीं है, तो आप कोई भी पढ़ना शुरू करोगे तो आपको चीज़ें समझ में आने लग जाएंगी। अगर नहीं पढ़ना है तो कमेंट करके बताइए, हमने जो पढ़ा है, जो सीखा है, समझा है, उस हिसाब से आपको गाइड कर देंगे। निचोड़ आपको किताबों का बता देंगे, 2-3 किताबों का निचोड़, बेसिक थ्योरी आपको समझा देंगे ताकि आप psychology को कंट्रोल कर पाएँ। और कंट्रोल अगर psychology को कर लेते हो तो आप मार्केट में टिक पाओगे, मार्केट से आप पैसा अर्न कर पाओगे। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया।